दोस्तों, आज हम बात करेंगे labub kabir के बारे में, जो यूनानी औषधियों की बहुत ही जानी मानी और प्रभावशाली औषधियों में से एक है। आपको इस दवा के बारे में एक बड़ी ही कमाल की बात बताऊं, इसे बनाने में लगभग लगभग 50 के करीब जड़ी बूटियों व भस्म आदि का प्रयोग किया जाता है। तो आखिर क्या है यह औषधि, क्या कुछ इसके लाभ हैं, किस प्रकार इसे प्रयोग किया जाता है और इसे प्रयोग करते समय किन किन सावधानियों के विषय में आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है। इन सब के अलावा मैंने आप सभी से अपनी कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से पूछा था कि इस दवा को लेकर यदि आपके मन में कोई सवाल है तो मुझे बताइए, और आप लोगों ने मुझसे बहुत सारे इस औषधि के विषय में सवाल पूछे हैं, आपके मन में शंकाएं हैं, तो उनमें से कुछ महत्वपूर्ण सवालों के जवाब और इस औषधि को लेकर मेरे क्या विचार हैं उसके विषय में भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। चलिए बिना देर के प्रारंभ करते हैं। नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा मैंने आप सभी को बताया कि इस औषधि को बनाने के लिए लगभग लगभग 50 के करीब जड़ी बूटियों आदि का प्रयोग किया जाता है, तो उनमें से कुछ घटक द्रव्य इस प्रकार हैं: कबाब चीनी, दालचीनी, लौंग, प्याज के बीज, पुदीने के सूखे पत्ते, सालम मिश्री, सकाकुल मिश्री, सलगम के बीज, गाजर के बीज, मूली के बीज, बिनोले की मज्जा, बादामगिरी, चिरौंजी, पिस्ता, अखरोट, खसखस, रूमी मस्तगी, जटामांसी, कुलंजन, नागरमोथा, इंद्रजो, छोटी कटेरी, अगर, सुरांजन, पीपली, जायफल, जावित्री, कलौंजी, सफ़ेद तिल, अंबर, केसर, चांदी का वर्क और शहद। यह औषधि इसी नाम से बड़ी ही आसानी से बाजार में बनी बनाई उपलब्ध हो जाती है। इसी कारण मैं इसे बनाने की विधि आपको नहीं बताऊंगा, परंतु इस औषधि को बनाने की जो विधि है उसी के चलते ही मैं इस औषधि का प्रयोग लगभग ना के बराबर करता हूं, नहीं करता हूं। आखिर क्या है वो कारण, मैं वो आपको वीडियो के अंत में ज़रूर बताऊंगा, पर पहले इस औषधि के विषय में थोड़ा और अधिक विस्तार से जान लेते हैं। इसके लाभ क्या-क्या हैं, इसे प्रयोग करने की विधि क्या है। इस औषधि का मुख्य रूप से प्रयोग पुरुष जननांगों में आई कमजोरी को दूर करने के लिए किया जाता है। मुख्य रूप से तनाव की कमी या फिर बिल्कुल उसका अभाव हो जाना, शीघ्रता से होने वाला स्खलन, हमारी सप्तम और सबसे महत्वपूर्ण धातु से संबंधित बहुत अधिक कमजोरी, उसमें पतलेपन का होना, संपूर्ण या आंशिक नपुंसकता की स्थिति में इस औषधि का प्रयोग काफी प्रभावी रूप से किया जाता है। इस औषधि के विषय में बहुत से हकीम और बहुत से यूनानी चिकित्सक दावा करते हैं कि यह औषधि टेस्टोस्टेरोन लेवल को भी बढ़ाने का कार्य करती है। वीर्य का अत्यधिक पतलापन, उनमें शुक्राणुओं की कमी, उनकी गुणवत्ता का प्रभावित होना जैसी समस्याओं को भी इस औषधि के माध्यम से दूर किया जा सकता है। इन सब के अलावा अन्य शारीरिक और मानसिक लाभ भी यह औषधि प्रदान करती है। शरीर के लगभग लगभग हर महत्वपूर्ण अंगों को पोषण प्रदान करने का, उन्हें बल प्रदान करने का कार्य करती है, पुट्ठों को मजबूत बनाती है। इसके प्रयोग से न केवल पुरुष जननांगों से संबंधित समस्याएं दूर होती है, उनकी कार्य क्षमता में वृद्धि होती है, बल्कि शारीरिक और मानसिक स्टेमिना और एंड्योरेंस को भी बढ़ाने का कार्य करती है। जहां तक बात है इस औषधि के प्रयोग विधि की, तो चार से पाँच ग्राम की मात्रा में सुबह शाम दूध के साथ इसका प्रयोग किया जा सकता है। इस औषधि को प्रयोग करते समय बरते जाने वाली सावधानियों और मेरे इस औषधि को लेकर क्या विचार हैं उनके विषय में जानने से पूर्व आप लोगों के मन में इस औषधि को लेकर क्या शंकाएं हैं, क्या सवाल है, उनमें से कुछ के मैं आपको जवाब दे देता हूँ। एक सवाल जो बार बार पूछा गया कि क्या इस औषधि को अन्य आयुर्वेदिक औषधियों के साथ प्रयोग किया जा सकता है? जी हाँ, बिल्कुल प्रयोग किया जा सकता है। आपके चिकित्सक के निर्देशानुसार आप इस औषधि का प्रयोग अन्य आयुर्वेदिक औषधियों के साथ भी कर सकते हैं। दूसरा, क्या इस औषधि में नॉनवेज है? इसके अंदर जानवरों के अंगों का प्रयोग किया गया है? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसे बनाने में संपूर्ण रूप से जड़ी बूटियों का ही प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा आप में से कुछ लोगों ने पूछा कि क्या धात की समस्या और स्वप्न दोष की अवस्था में इस औषधि का प्रयोग हमें करना चाहिए? तो मेरा जवाब होगा नहीं। ऐसी स्थितियों में अन्य आयुर्वेदिक और अन्य यूनानी औषधियों का अधिक लाभदायक परिणाम प्राप्त होता है labub kabir की अपेक्षा। मुझे इस औषधि का इन समस्याओं में बहुत अधिक सुखद परिणाम नहीं प्राप्त हुए, तो ऐसे में मैं इन समस्याओं में इस औषधि का प्रयोग करने की सलाह बिल्कुल नहीं दूंगा। और चौथा सवाल जो इस औषधि से तो नहीं जुड़ा हुआ है, परंतु आप में से बहुत सारे लोग बार-बार मुझसे ये सवाल पूछते हैं कि आप हमें दवाइयों की कीमत क्यों नहीं बताते हैं। देखिए, दवाइयों को बनाने के लिए बहुत सारे घटकों का प्रयोग किया जाता है और इनकी कीमत बाजार भाव के साथ ऊपर नीचे होती रहती है। जैसे अभी बसंत कुसुमाकर रस को ही ले लीजिए, लगभग एक या दो महीने पहले सौ गोलियों के बसंत कुसुमाकर रस की कीमत पच्चीस सौ से तीन हजार रुपये थी, परंतु आज के समय उसकी कीमत पैंतालीस सौ से पाँच हजार रुपये के करीब जा चुकी है, क्योंकि अभी सोने के भाव में बहुत अधिक वृद्धि हुई है, तो उसी के साथ इस औषधि के भाव में भी वृद्धि हुई है। मैं आपको इसी कारण अधिकतर औषधियों के रेट आदि नहीं बताता हूं और आपको ये सभी औषधियां, अधिकतर औषधियां बड़ी ही आसानी से बाजार में मिल जाती हैं। तो यदि आप औषधियों के रेट जानना चाहते हैं तो आप बाजार में या फिर ऑनलाइन आदि भी इन्हें चेक कर सकते हैं। चलिए अब इस औषधि को प्रयोग करते समय बरते जाने वाली सावधानियों के विषय में जान लेते हैं। दोस्तों, यह औषधि लगभग लगभग पूर्ण रूप से सुरक्षित औषधि है, बिना किसी दुष्प्रभाव की चिंता के कोई भी इस औषधि का लगातार लंबे समय तक प्रयोग कर सकता है, परंतु बहुत अधिक मात्रा में इस औषधि का प्रयोग हानिकारक दुष्प्रभाव भी उत्पन्न कर सकता है। अतः चिकित्सक के निर्देशानुसार ही आप इस औषधि का प्रयोग करें, बेहतर रहेगा। अब मैं आपको बताता हूं कि मेरे इस औषधि को लेकर क्या विचार हैं, आखिर क्यों इतने अधिक गुण, इतने अधिक लाभ प्रदान करने वाली औषधि होने के पश्चात भी मैं इस औषधि का प्रयोग क्यों नहीं करता हूं। दोस्तों, कुल मिलाकर यह औषधि काफ़ी अधिक प्रभावशाली है, काफ़ी अधिक लाभ प्रदान करने वाली औषधि है। मैं मानता हूं इस औषधि के काफ़ी सकारात्मक लाभ रोगियों को प्राप्त भी होते हैं, परंतु इसके पश्चात भी इस औषधि को मैं अपने रोगियों पर आमतौर पर नहीं प्रयोग करवाता हूँ और इसके पीछे कारण है इसे बनाने की विधि, क्योंकि इसे बनाने के लिए शहद को गर्म किया जाता है। दरअसल यूनानी औषधियों में शहद को गर्म करके प्रयोग करने का विधान है, वहीं आयुर्वेद के अनुसार शहद को गर्म करने की सख्त मनाही होती है। आयुर्वेद में यहाँ तक कहा गया है कि यदि आपने शहद का सेवन किया है तो उसके तुरंत पश्चात आपको किसी भी गर्म खाद्य पदार्थ का प्रयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह संस्कार विरुद्ध माना गया है और इसी के चलते ही मैं इस औषधि का प्रयोग करने से परहेज करता हूं। मैं इस औषधि का प्रयोग इसी कारण अपने रोगियों पर नहीं करवाता हूं। मैं आप सभी को यहां पर बता दूं कि मैं किसी कंपनी विशेष के बारे में यहां बात नहीं कर रहा हूं। labub kabir एक यूनानी शास्त्रीय औषधि है और जो इसे बनाने की शास्त्रीय विधि है उसी में शहद को गर्म करने का विधान है। मैं उस विषय में बात कर रहा हूं, मैं उस बनाने की विधि के विषय में बात कर रहा हूं। यहां अपने विचार आप सभी के सामने रख रहा हूं। तो दोस्तों, आशा करता हूं आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सुझाव अपने सवाल मुझे नीचे कमेंट के माध्यम से बताइए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी आज्ञा चाहता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।